हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि आप मैजिक ट्रांसलेट ऐप को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप मैजिक ट्रांसलेट ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि मैजिक ट्रांसलेट ऐप को हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो फिर आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। एंड अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो आपको वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर देना है और वीडियो को लाइक कर देना है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। एक ट्रांसलेट ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को आप जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको ऊपर यहाँ पर सर्च बार में आ जाना है। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है एम ए जी आई सी, यहाँ पर मैजिक लिखना है। फिर यहाँ पर आपको टी आर ए, आप इतना जैसे लिखेंगे तो ऊपर ही आ जाएगा मैजिक ट्रांसलेट ऐप। तो आपको यहाँ पर क्लिक करके सर्च कर लेना है, तो ऊपर ही आ जाएगा मैजिक ट्रांसलेट ऐप। यहाँ पर क्लिक करके इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर इसे डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप इंस्टॉल के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो मैजिक ट्रांसलेट ऐप डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और ये डाउनलोड होकर आपके मोबाइल की स्क्रीन पर पहुंच जाएगा। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है इंस्टॉल के ऑप्शन पर और यहाँ पर देख सकते हैं कि मैजिक ट्रांसलेट ऐप डाउनलोड होने लगा है। तो आपको पता चल गया होगा कि मैजिक ट्रांसलेट ऐप को हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना।